अमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूले यूपी के बुलन शेहर में नागरिक्ता संशोधन कानून और अनरसे के खिलाफ आज जुम्मी की नमाज के बाद उपद्रवियों ने करीब दो घंटे तक उपर कोट की सडकों पर खुब नंगा नाच किया उपद्रवियों ने एक साट मोर्चा संभालते हुए पुलिस पर जम कर पठराव किया और पुलिस की जीब और नीजी वाहनों को आख के हवाले कर दिया इतना ही नहीं, उपद्रवियों ने करीब एक दरजन वाहनों को तोट डाला पत्राव में एक दर्जन से अधिक पुलिस कर्मियों के घायल होने की भी सूचना है आज जुम्मे के नमाज के लिए लोग मस्जिदों में जमा हुए थे मस्जिद से निकलते ही लोगों ने नागरिक्ता संशोधन कानून को लेकर विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया हालाकि पुलिस और मुस्लिम उलेमाओं के समझाने पर लोग वापस चले गए कुछ देर बाद भीड का जठ्था वापस लोटाया और अचानक पुलिस पर पत्राव शुरू कर दिया पत्राव में करीब एक दर्जन पुलिस कर्मियों को चोटे आने की सूचना है महीं प्रजर्शन कारियों ने रोट साइड खड़ी करीब 11 नीजी वाहनों को तो डाला और पुलिस की जीब को भी आग के हवाले कर दिया प्रजर्शन कारियों के होसले इतने बुलंद थे कि पुलिस को कई बार पीछे हटना पड़ा हाला कि जवाब में पुलिस ने प्रजर्शन कारियों पर हवाई फाइरिंग की और आसू गैस के गोले छोड़े खुद SSP संतोष कुमार और SPCITY अतुल श्रीवास्तव ने उपद्रवियों पर आसू गैस की गोले दागे DM भी मौके पर डटे रहे हाला कि सडक पर करीद दो घंटे चले प्रजर्शन कारियों के नंगे नाच के बाद पुलिस ने उपद्रवियों को खदेड दिया अब स्थिती सामानने जरूर है लेकिन घटना इसल पर अभी भी पुलिस का पहरा बरकरार है इस मामने में पुलिस ने FIR दर्ज करने के तैयारी शुरू कर दी वहीं आईजी जोन आलो कुमार भी बुलंड शेहर पहुँच गए एडिटरी चीफ इकबाल सेफी के साथ थामिस सेफी टाइम 24 न्यूस